दोस्तो इस वीडियो में हम बात करेंगे इस टीटेंड टूनामेंट के आज के दिन के आखरी मुकाबले के बारे में जो खिला जाएगा S.P.C. वसिस एलाई के बीच में अगर पिछ के बारे में बात करें तो दोस्तो बैटिंग के लिए काफी अच्छा विकेट है जो बल्लेबाज अपने पोटेंशिल के इसाफ से बल्लेबाजी कर रहे है वो यहाँ पर काफी अच्छे रन लगा रहे है और जो गिनदबाज सही लाइन और लैंट पे बॉलिंग करेगा टीम के और से गर्नेट टर और यहां से मूसा एमद आपको ओपन करते नजर आएंगे गर्नेट ने स्टार्ट के चार मैस में दोस्तो तीन जबरदस्त हाफ सैंसुरी लगाई थी एक मैस में 38 रन बनाए और लास्ट मैस में दोस्तो यह शिर्फ सैरन पर आउट हो गए लेकिन दोस्तो बड़े बल्ले बाज हैं और जब तक क्रीज पे रहेंगे आपको बड़े हिट देखने को मिलेंगे और बैटिंग के तोर पर बैस पिक है जिनको आप कैप्टन भी बना सकते हैं मुसा एमज हार्ड इटर बल्ले बाज हैं दोस्तो पिछले सीजन के हाइस रन स्कोरर रहे हैं और यहाँ पर देखोगे 34-21 नाबाज और लास्ट मैस में दोस्तो इन्होंने बड़ी भेंकर बल्ले बाजी की थी 101 रन पिए नाबाज रहे और दोस्तो यह भी जब तक क्रीज पे रहने वाले हैं आपको बड़े हिट देखेंगे आपको चोकोच छकों के साथ इंटर्टैन करेंगे तो दोनों के दोनों दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन की बिल्कुल जबर्दस पिक रहने वाली है आरियन दत्त है दोस्तों 1 डाउन या 2 डाउन केलते हैं बैटिंग में 13 नाबाज, 9 नाबाज, 14 और लास्ट मैस में एक बनाया बोलिंग में 5 मैस में से 4 मैस में बोलिंग की है 2 मैस में 2 डोवर डाले, 2 मैस में 1 एक अवर डाला विकेट का जानतक सवाल है सिरफ लास्ट मैस में एक विकेट मिला इससे पहले 3 मैस में विकेट लेस रहे थे विगरम दीज सिंग है बैटिंग में दोस्तों नमबर 4 या 5 पे मोका मिलता है शुरू के 3 मैश में बैटिंग बिल्कुल फ्लोप थी लाश्ट मैश में लगबग 7-8 के दो में उने एक किसन मनाए अटेकिंग बल्लेवाजी की बॉलिंग में इनको भी दोस्तों 5 में से 4 और में बॉलिंग करने को मिली टोटल 6 वर डालें 2 मैश में 1-1 करके 2 वेकेट और 2 मैश में विकेट लास रहे सरीज एमत दोस्तों काफी अच्छी बॉलिंग करवाते हैं इकोनमी भी अच्छी रहती है, वियकेड निकालने की बियाबिलीटी है, 5 मैश में से 2 मैश में तो वियकेड नहीं मिला था, देगिन बाकी के 3 मैश में 5 वियकेड निकाले, तो बिलकुल अच्छी पिक रहेगी, अगर शेकन इरिंग में बॉलिंग करे तो और भी बैस्ट पि में पारियी और ना ही लाश्ट के दो मैश में इनको बैटिंग करने का मोका मिला आसी पे होसीन बैक्स हैं दोस्तों जो कि लगबग दो वर कंपेट डा रहे हैं अब तक चार मैशस के अंदर टोटल साथ वर बॉलिंग की हैं साथ और में दोस्तों तीन मैश में तो एक एक करके इन्होंने तीन विकेट निकाल लिये एक मैश में इनको विकेट नहीं मिला टोम हुवर गैं दो मैश दस रन एक विकेट पहले मैश में और लाश्ट मैश में दो वर 21 रन एक विकेट दो मैच में दोस्तों दो विकेट निकाल चुके हैं इमरान चोजरी पहले मैच में दो और तेरा रण एक विकेट लेकिन जो लास्ट मैच था उसके एक गैम चंजर प्लेयर रहे थे एक पॉइंट पांच और में 20 संखसके और चार जवर्दस्त विकेट टीम को निकाल के दिए मनमिंदर शिंग एवरेज परफॉर्मर गेंद बाज हैं एक मैच में एक और में 20 संट एक विकेट था लास्ट मैच में एकोनमी अच्छी रही लेकिन विकेट इनको नहीं मिला बाकि बैंच के प्लेयर को लेकर कोई भी चैन्स वेकरा होगा तो उसकी पूरी जो इन्पॉर्मेशन है दोस्तों रिकोर्ड के साथ मिले कि हमारी टैलिगाम ने और टैलिगाम का लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा अब हम बात करें L.I.E. के बारे में उससे पहले दोस्तों अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो भाई की मेनत और मोटिवेसन के लिए एक लाइक जुरूर कर दें और चैनल पर अगर आप पहली बार पुजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले हैं L.I.E. की जो टीम है दोस्तों पहला मुकाबला S.P.C. के खिलाब ही हार कराई है 46 रन से और इनके बैटिंग ओर्डर में मुझे लगता है दोस्तों कोई न कोई चैन्स जुरूर देखने को मिल सकता इस मैस में पिछली मैस में मुनीब मुमद और अब्दुल रह्मान ओपन करने आए थे मुनीब मुमद है दोस्तों वो T20 इंटरनेशनल बैल्जिम के और शे खेलते हैं और इंटरनेशनल में पिछली साथ इनिंग में 115 रन बना कराए हैं जिसमें से एक मैस में इनोंने 53 गेंदों में 70 नाबाद बनाए थे तो ये भी दोस्तों एक एगरिश्यू टाइप के अटैकिंग बल्लेबाद हैं कभी भी बड़े रन लगा सकती हैं लास्ट मैस में 13 रन बनाए अब्दुल रह्मान लास्ट टाइम 2020 में ECS में ही खेलके गए थे वहाँ पर इनोंने 23 में 49 आठ गेंदों में 16 रन एक विकेट बॉलिंग में भी निकाला था और एक मैस में 16 गेंदों में 9 बनाए तो दोस्तों बैटिंग ठीक ठाक करते हैं अगर नीड हुई तो बॉलिंग भी करवा सकते हैं लेकिन लास्ट मैस में बॉलिंग इनकी बॉलिंग इनसे करवाई नहीं और बैटिंग में ये चल नहीं पाए इनके बाद यहां से बुरहान नाईज है जो कि T20 इंटरनेशनल प्लेर है टेकनिकल बल्ले बाजी करते हैं लास्ट मैस में 0 रन पे रन आउट हो गए थे लेकिन बॉलिंग देखोगे मीडियम पेसर और एक जबरदस विकेट टैकर गेंद बाज है पिसली 14 T20 इंटरनेशन बल्ले बाज है यह भी दोस्तों बड़े हिट में विश्वास रखते हैं कई बाद जल्दी आउट हो जाती है अगर शैट हो जाए तो बड़े रन के लिए जाते हैं जैसा कि लास्ट मैस में 55 रन बनाए बैटिंग के लावा दोस्तों एक काफी अच्छी लैग स्पिन गें पड़ सकता है लेकिन दोस्तों एबलेट इनके पास काफी अची है कभी भी ये बड़े विकेट निकाल सकते हैं बैल्जियम की टीम को दोस्तों ये पहले रिपरजेंट भी करते थे तो काफी अनुबविन के पास है इनके बाद यहां से एज फोन कुल्या नंबर पांस पर पर आए थे शेरन बैट के साथ बनाए बोलिंग में भारी मार पड़ी दोवर्ट सतिसर्ण विकेट भी नहीं मिला टीटवन्ट इंटरनेस्नल में भी ये भी खेलते हैं दोस्तों तो अनुबव तो इनके पास भी अच्छा है तो ग्रैंड ली में मोका देना चाहे तो इनक नेनिंग में सिर्फ बारा रन बना पाए थे सोहेल कालिम नंबर दस पर आए एक रन पर नाबाद थे बैटिंग में बोलिंग काफियत ची की दोस्तों ये स्पेस ले अपने लाइन और लैंट के लिए जाने जाते हैं ज्यादा पेस नहीं है लेकिन सही टपा रखते हैं और जवरदस्त अर्डिटर बल्ले बाज और डैथ उसके स्पेस्लिस्ट गेन बाज हैं अगर कोई भी खेलेगा तो अपडेट आपको दोस्तों टेलिगाम में मिल जाएगी और टेलिगाम जोइन करने का जो लिंक है वो मैंने वीडियो के नीचे भी मैंसन किया है अगर लिंक बाइद भी बरक ना करें तो ऑदोस्तों आप सिधा टेलिगाम में जाके बेमेश सवर्ज कर सकते हैं आपको टेलिगाम में जाकर टाइप करना है WGF24 और सर्ज करके जूर जाना है टेलिगाम के अंदर और दोस्तों अभी जो लाइनक है वो आउट होने वाली है तो जैसी दोस्तों कंफरम 11-11 प्लेस का में पता चल जाएगा और टोस अबडेट आजाएगी उसके बाद चाहिए मारे स्मोल लिक की टीम हो चाहिए वो ग्रैन लिक की टीम हो वो आपको टेलिगाम में प्रवाइड करवा दी जाएगी तब तक के लिए दोस्तों उमीद करता हूं करते दाएगी तक के टीम है